तो hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस मैं आज M.S.Dhoni का एक नया drawing बना रहा हूँ। मैं उसका आउटलाइन बना लिया हूँ एक Mechanical pencil का यूज़ करके। आप लोगों को दिखाते हैं किस टाइप का, आप लोग देख सकते हैं किस टाइप का आउटलाइन बना है। अब मैं इसका शेडिंग करूँगा। मैं इसका शेडिंग के लिए सिर्फ तीन ही पेन का यूज़ करूँगा, ब्लू, ब्लैक एंड रेड। तो आप लोग देख ही सकते हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज़ मैं अब हेयर में black pens का यूज़ कर रहा हूँ और थोड़ा बहुत तो रेड पेन का भी यूज़ करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं एकदम एक एक स्ट्रोक किस तरह से मैं दे रहा हूँ। आप लोगों को भी अगर बनाना हो तो आप लोग इस तरह से बना सकते हैं। और अगर आप लोगों को आउटलाइन का पर्टिकुलर tutorial चाहिए हो तो कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए अब देखिए किस तरह से बनाना है। तो गाइस अब आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप से पहले मैं ब्लैक कर दूंगा, दे रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं जहाँ जहाँ रेड करने का है फ़ोटो को देख के उसका अनुसार रेड भी कर दूंगा। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप से मैं स्ट्रोक लगा रहा हूँ। तो देखिए अब मैं इसमें रेड को यूज़ करके रेड कलर कर रहा हूँ। देखिए अब फिर से ब्लैक यूज़ करके फिर मर्ज कर दिया। देखिए यहाँ छोटे छोटे हेयर के लिए मैं एकदम लाइट प्रेशर से किया हूँ, देख सकते हैं आप लोग। फिर मैं ब्लू का यूज़ करके फेस का शेडिंग कर रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। अब ब्लैक यूज़ करके फिर मैं आई में कर दिया, फिर ब्लू यूज़ करूँगा मैं, देखिए इस टाइप से। फिर थोड़ा बहुत ब्लू यूज़ करके उधर हाईलाइट के लिए वाइट छोड़ दिया हूँ। देखिए इस टाइप से ब्लू यूज़ कर ले रहा हूँ मैं फेस में। फेस में मैं ज़्यादातर पोर्शन ब्लू ही करूँगा। देखिए थोड़ा बहुत कहीं कहीं रेड और ब्लैक करूँगा। देखिए कुछ इस टाइप से। अब यहाँ डार्क है, डार्क कर दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। फिर यहाँ ब्लू करूँगा मैं, देखिए पूरा ब्लू करूँगा पहले, उसके बाद फिर उसमें रेड कलर चढ़ाऊँगा। देखिए उधर हाईलाइट के लिए मैं हाईलाइट फिर छोड़ूंगा। देखिए इसके बाद मैं रेड कान में यूज कर लूँगा पहले, उसके बाद ऊपर से मैं ब्लू ब्लैक यूज़ करके उसको ब्लेंड कर दूँगा। देखिए कुछ इस टाइप से मैं ब्लू को भी यूज़ कर ले रहा हूँ साथ ही साथ। देखिए और फिर मैं ब्लैक से ही कर रहा हूँ। फिर मैं होठों में रेड कलर कर दिया हूँ, फिर दांतों के बीच के गैप में ब्लैक कर दिया हूँ। देखिए उसके बाद फिर मैं देखिए कुछ इस टाइप से ब्लैक का यूज करके फिर नीचे में डार्क ब्लैक कर दे रहा हूँ। देखिए इस टाइप से। उसके बाद फिर जहाँ जहाँ खाली जगह था वहाँ ब्लू कर दिया हूँ, लोग देख सकते हैं। फिर नेक में मैं ब्लू और रेड का यूज़ करके कर दिया हूँ। फिर जर्सी रेड ब्लू था इसीलिए मैं पूरा ब्लू कर दिया हूँ, देखिए कुछ इस टाइप से। उसके बाद मैं बैकग्राउंड को सेट करने के लिए ब्लू ब्लैक दोनों का यूज़ करूँगा। जहाँ जहाँ ब्लैक है पिक्चर में वहाँ वहाँ मैं ब्लू करूँगा और जहाँ ब्लू है वहाँ ब्लैक करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं हेयर का सामने ब्लैक है तो मैं सामने ब्लू कर दिया हूँ और इधर ब्लू है तो यहाँ मैं ब्लैक कर दे रहा हूँ। इधर भी जहाँ जहाँ ब्लू है वहाँ वहाँ मैं ब्लैक करके फिर जहाँ ब्लैक है वहाँ ब्लू का यूज़ कर ले रहा हूँ, देखिए। तो इस टाइप से मैं फिर नीचे में ब्लैक का यूज़ कर लिया हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप से। तो देखिए।
तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं फाइनल रिजल्ट कुछ ऐसा है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आप लोगों को इसी टाइप का tutorial चाहिए हो तो चैनल को subscribe कर दीजिएगा और कहीं भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर दीजिएगा। Thanks for watching, bye.